हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग एक बाद फिर से स्वागत था आपका हमारे यूटूब चैनल स्टडी भी थी होगे इसमें कैसे हो सकते हैं क्या पूछना है भी ठीक है वहाँ पे इतनी बड़ी सेध मारी हुई और उसके बाद एक नई उम्मीद के साथ हम लोग 2023 में इंटरी किये और ये उम्मीद के साथ की यार आने वाला समय अच्छा होगा बहतर होगा तो उसके बाद आयो कोई एकजाम मिला और वहाँ पे अंदर बैठा हुआ इनसान यानि अगर मैं आप पे ट्रस्स करूँ आप पे भरोसा करूँ और आप लोग मेरे पीट पे छुरी मार दे मैंने आपको अपने साथ रखा आप मैंसे कोई चात मेरे साथ आया उसने कहा कि सर मैं आपके साथ वर करूँगा या कुछ करूँगा जो भी आपकी हेल्प होगी मुझे अपने साथ रखे, मैंने अपनी परसनल चीजें भी उसको बताई, हर चीज बताए उसके बाद अगर मुझे वो धोका दे रहा, उसके बाद मेरे पीट पे अगर वो खंजर भोक रहा है तो क्या कह सकते हैं इसमें ठीक है? यही उम्मीद थी कि सब कुछ सही होगा, अच्छा होगा तो लेकिन आज फिर देखे 8 जनवरी को एक्जाम हुआ, तीन दिन के बाद ये कंडिशन है मतलब जग जाहिर हो चुका है कि हो क्या रहा है? मतलब भरोसा करें, तो किस पे करें? पढ़ाई करें, कब तक पढ़ें? पढ़ें, ना पढ़ें, क्या करें? हर परकार से एक confusion, एक हर परकार से परेचानी, एक हर परकार से तनाव बच्चा इतने सालों से महनत करता है लगातार माबाब के सपने पूरे करने के लिए काम करता है घरों से दूर रहता है, किराया कहीं से लाता है माता पिता लेबरी करके पैसा देते हैं वो कहीं से उधार बाजी करके उधार में कपड़े मांगे इवन कई चातर तो मैंने ऐसे भी देखे हैं जो दूसरों के दिए कपड़े पहलैंते हैं रिलेटिव वगएरा जो आते ना वो दे जाते हैं उनके दिए कपड़े पहलै फिर भी ये सोच्ते हैं कि यार मेहनट करें कही न कहीं एक नए एक दिन हमारा अच्छा होगा भेटर होगा और हम अपना करियर बनेंगे और उसके इस टाइब की चीजे हमारे सामने आती हैं तो बहुत दुख होता है वच्चो ठीक है आप एक छात्र होने के नाते आप तो दुखी है ही है आप से ज़्यादा दुखी मैं हूँ आज क्योंकि मुझे उम्मीद तो बिल्कुल भी नहीं थी कि अब जाके ऐसा होगा क्योंकि क्या कहूं बच्चो ठीक मुझे तो बहुत कुछ आ रहा लेकिन साही नहीं रहता ऐसे बोलना उपन मन्च पे आके ऐसे कुछ बोलना साही नहीं रहता लेकिन मैं इसी के साथ साथ एक बहुत बड़ी पॉजिटिव चीज है STF हमारी उसको ठैंक्स कहूंगा अपने यूटूब परिवार के ओर से अपने यूटूब के चात्रों के ओर से जिसने चीज़ों को इतनी जल्दी उजागर किया सोचिए अगर ये चीज़ां उजागर नहीं हो पाती मतपटबारी की एक्यजाम हुआ लोगं की जॉइनिंग भी हो जाती और ये चीज़ उजागर नहीं होती तो आप अपने को कोस्ते रह जाते कि हमारी कमी रह गई हमारी महनत अच्ची नहीं थे, आपको ये समझ नहीं आ पाता कि आपकी कमी तो जो भी थी, लेकिन उन्होंने जो आपकी साल भर की महनत को छोड़के रविवार की महनत को, रविवार को जो एक्जाम देने गे थे सनिवार को जो पेपर मिल चुगा है या सुक्रबार जब भी वेपर मिला, उनके सामने आपकी जो महनत थी, वो समझी नहीं पाता कि पाते हैं आप लोग कि अब क्या कर रहा है, मतलब क्या हुआ मनों के साथ, टीक है, तो at least हम इतना देख सकते हैं इसमें एक positive देख सकते हैं, कि thanks to STF, उत्राकन STF जिसने इतनी जल्दी इस पे मतलब कामिया भी पाई और इस चीज़ को उजागर किया वरना हम तो यही रह जाते हैं, यहां जिला सीरीज पढ़ने में यहां हम लोग individual topic सीरीज पढ़ने में यहां हम लोग उत्राकन परिक्षामानी, उत्राकन विंसरी, अर्भू, घटना चक्र, जियस की 30 classes, 90 class course यही हम लोग के जीवन रहता है, यही हम पढ़ते रह जाते हैं इसी उम्मीद के साथ कि यार, इस exam में नहीं तो अगले exam में होगा अगले exam में होगा, आकिर कब तक भई, कब तक पढ़ें हम मतलब क्या हमारे भाग्य में, हमारे जीवन में सिर्फ यही लिखा है कि हम तैयारी करते रहें, तैयारी करते रहें, तैयारी करते रहें अपनी मेहनत में कमी है, अगर हम लोग की मेहनत में कमी है हम लोग नहीं कर पारें तो हम उसको improve करके हम लोग और महनत करके और ज़्यादा आगे बढ़के और ज़्यादा सामने आके और ज़्यादा कड़ी तपश्या करके चीज़ों को पा सकते हैं लेकिन जब इस परकार की चीजे होने लग जाएं सामने जब इस प्रकार के घटनाएं सामने लग जाती तो दिल बहुत ज़्यादा दुखता है बच्चो ठीक है मेरा तो आज मान के सब गी जब मैंने एक ख़बर सुनी उस समय इसे mood off है मनला completely आपको मेरा चेहरा देखे भी लग रहा होगा बहुत ज़्यादा एक प्रकार से जो कहते हैं कि यार आकिर भ Gud तो पढ़ा रहा था तो बच्चो को क्यों बढ़ा रहा है मैं तो यही सोचता था जैसे कई बच्च्चे सोचते भी हो नब एक comment भी लिक रहा था एक बच्चा से आप लोग तो views बढ़ाने के लिए पढ़ाते हैं वो तो बच्चों देखो वो तो मेरी आत्मा जानती है मैं क्यों पढ़ाता हूँ ठीक है मैंने किसी को views बढ़ाने के लिए या इसके लिए कभी life में नहीं पढ़ाया ठीक अगर मैंने ऐसा किया होगा तो मैं इतना मत भी कल्यूग है इतना भी मैं नहीं कर सकता हूँ कि अपनी जौब को मैं खत्रे में डालके आप लोग के लिए आगया हूँ इतना तो नहीं कर भाऊंगा क्योंकि मैंने जिस चीज का जिम्मा लिया है वो आप लोग को पढ़ाने का लिया है आप लोग को समझाने का लिया था आप लोग को मोटिवेट करने का लिया और वो मैं हमेशा करूँगा मतलब आप लोग कई लोग मतलब अर्थे निकालते हैं चीजों का कई लोग कंपरेजन करते हैं इन से सीखे, इन से सीखे, ये छात्रों के साथ आ गया आते हैं, बच्चो जितना मेरे हाथ में है, जितनी मेरी शमता है, मैंने फिछले दो से धाई साल में आपको पूर्ण दिया है, सत परतिशत दिये हैं, अगर उन लिमिटेशन से बाहर अगर आप कहोगे, कि ये है, वो है तो उसमें तो फिर अब जानते हैं किसी के भी जॉब है, उस पे कोई आके नहीं बोलेगा, ठीक है, तो जो भी है, जैसा भी है, क्योंकि STF नहीं अच्छा काम किया, ये समय में चीज़े पकड़ में आगे, तो आगे क्या होगा, क्या नहीं होगा, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, क्योंकि ये मैं भी नहीं जानता हूं कि आगे क्या होगा, और हमारे पास क्या भी खल्प हैं, बताएगा, आप खुद ही आप सोचना, अगर आप कहेंगे, कि नहीं सर्फ फोरेस्गार्ट की अभी मत कराईए, आप छोड़ देजे, तो आपको फोरेस्गार् अगर आपके पास कोई और आप्सन नहीं है, और हमारी मजबूरी है, अब तो मैं यही कहूंगा, कि हमारी मजबूरी है, भाई, हम एक उम्मीद के साथ कभी ना, कभी तो यार, कभी तो वो सबेर आएगा, यह मत्तलब जो होता है, कि उम्मीद यार, इस बार नहीं तो इस कर सकते हैं बताई क्योंकि 22 तारिक को अगर पेपर होता है फोरस्ट कार्ट होता कि वो तो हो नहीं है तो वो तो पढ़ना ही पड़ेगा आप क्या है क्या नहीं है लेकिन ये एक अच्छी चीज जो इसमें निकल के सामने आई है वो है STF का वर्क और वो सही वर्क होने के बाद हम लोग ये कह सकते हैं कि यार चलो अगर ये ऐसा किया भी है क्योंकि देखना इस चीज़ को ऐसे समझना मैं जैसे हम लोग डारिक्ट किसी चीज़ को completely वो नहीं कह सकते कि यार हाँ ये पुरा का पुरा इसने ऐसा कर दिया वहाँ पे किसी ने अगर मैंने लिखा भी मैंने कहा भी खी कोई किस पर करी नहीं सकता है और हमारे पास बिकल्प सीमीत है बिकल्प हमारे पास कुछ नहीं है तो हम यही कह सकते हैं बच्चो मैं तो यही कहूंगा आप लोग उसे थोड़ा सा निरास तो आप चरूर होंगे कार से जब यह नकल गिरो हुआ जो है यह इस टाइप की चीज़े करते रहेगा ऐसा काम होता रहेगा तो फिर चार्तर का मनोबल टूटना सौभावी है ठीक है और यह मनोबल टूटेगा ही टूटेगा कुछ भी कर लेजे इसका कोई तरीका नहीं है इसका एकी तरीका है जब आपके एक्जाम सही तरीके से हो जाएं completely परतिसाथ पार दर्सिता के साथ हो जाएं हमारी अगर कहीं महनत कम है हम नहीं भी select होते हैं तो हम कभी blame नहीं करेंगे अगर 100% अगर transparency अगर सामने आ जाए लेकिन अगर हम हमारी महनत तो छोड़ो हमारी महनत तो तब काम आएगी जब सामने वाला सही तरीके से exam conduct करा ले तो यही उम्मीद कर सकते हैं कि हो सकता है कि STF ने जिसे पकल लिया या जो भी हुआ तगड़ा कुछ action होगा इसमें जो भी करेंगे यह हम सिर्फ hope कर सकते हैं और इसी hope के साथ जैसे 22 तारीक को exam है सबसे पहले तो अभी आपका उसक पता आपका बचा है मैकजिममान के चलिए 7-8 दिन आपके बचे हैं तो पेपर तो होगा उस तारीक को क्योंकि admit card साइद आपके जारी हो चुगे ना उसको तो आपको पढ़ नहीं है बचो उसको skip मत कर दे ना उसको छोड़ मत दे ना वो तो आपको इक बार देखना ही दे देखी में यही कर सकते हैं बच्चों ठीक है नहीं तो back to back अगर इस प्रकार की चीज़े हो रही है तो यह बहुत ही निंदनी है साप साप आप भी जानते हैं बहुत ज़्यादा दुरभागी पूर्ण है कि कुछ लोग कुछ गिरोह ऐसे अभी भी हैं जो महनती बच्चों कि महनत पर सेधमारी कर रहे हैं यह बहुत ज़्यादा मतलब अपने आप में डिसपॉइंट जो इंसान को करता है बहुत ज़्यादा निराज जो करता है बहुत ज़्यादा जो तनाव मर डाल देता है वो इस परकार की चीज़े हो रही है और ऐसा अगर होता रहा तो फिर क इसको उम्मीद रहेगी कि यार वो पड़े, न पड़े, क्या करें आंके, यानि कोई रास्ता ही नहीं है, ठीक है, जब इस परकार की सब चीज़े दिखती है, तो थोड़ा सा अपने आपको रिलाक्स मोट में डालके थोड़ा सान्त हो के, कुछ समय देना चाहिए, अपने आपको मतलब एक दो दिन का वेट करो कि है, इसमें क्या मतलब हो रहा है, ठीक है, जो भी होगा, डिसीजन जो भी होगा, वो दिखेगा, इसमें UKPSC का स्टेटमेंट आना बाकि है, अभी जो भी होगा, जैसा भी होगा, हम लोग वेटेन वाच की स्थिति में रहते हैं, लेकिन 22 तारीक का क्योंकि एक्जाम है, 22 तारीक को अगर आपको पढ़ना होगा, ठीक, अगर पढ़ना होगा, तो बताना, मन तो मेरा नहीं है, मैं रियल बता रहा हूँ, अब बिल्कुल भ हाथ अगरी है, आसा तो जो आस थी, जो उम्मीद थी, कि यार चलो ये वाला एक्जाम सही तरीके से होगा, उसमें भी एक गिरोह ने ऐसा कर दिया, वो तो थैंक्स को हो बार बार की स्थिति अपने उजागर कर दिया, वरना पता लगता, वहाँ वो पटवारी की ट्रेडि कर रहे हैं, मतलब यह भी वो enjoy कर रहे हैं, कहीं को लिख रहे हैं, मैंने कहीं social media में पढ़ा, कि exam सरजल सहस्तान को कराना चाहिए, पेपल leak नहीं होगा, ऐसे भी चाहते हैं, कोई एक लड़की का नाम tag कर रहे हैं, अंजली अंजली कहते हैं, पटवारी के लिए, बहुत तो जो भी है, जैसे भी है, हम लोग कल से जो है, आप लोग की, जैसा भी आपको लगीगा, ठीक है, comment section में बता देना कि हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, अगर आप कहोगे, sir, 22 तारिक के तक लिए पढ़ा दीजे, complete ये करा दीजे, मैं उसको करा दूँग